Hey guys what's up, good morning everyone. तो कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to your own channel Deepak Yadav IAS Academy. Welcome to the daily Hindu news and editorial analysis of eighth of October 2020। तो गाइज आज है तारीख 8 अक्टूबर 2020 और है थर्सडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे from the view point of UPSC and other various competitive exams. तो गाइज डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले अगर आपको लेक्चर की पीडीएफ चाहिए और ये The Hindu Newspaper चाहिए तो आपको करना क्या है, डाउनलोड करना है टेलीग्राम। टेलीग्राम डाउनलोड करने के बाद सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav IAS Academy. As you can see आप लोग को ये चैनल दिखेगा। नहीं मिलता है चैनल कोई बात नहीं, आप लोगों को जो मैंने इस चैनल का लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से इस लिंक को क्लिक करो और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लो। तो यहाँ पर आप जो है डेली यहाँ से The Hindu Newspaper डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही साथ बहुत सारे आपको नोट्स भी मिल जाते हैं Currentaffairs के ऊपर बेस्ड, जिससे आप काफ़ी सारी चीज़ें सीख सकते हो। जैसे कि आज हमारे न्यूज़पेपर में ब्लैक होल के बारे में, तो उसके बारे में आपको यहाँ पे सारी चीज़ें दिखेंगी। आपको यहाँ पर पिक्चर्स वगैरह के थ्रू यहाँ पे सारी चीज़ें मिल जाएंगी। ओके, तो आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि आपके पास Video की नोटिफिकेशन डेली आती रहे। ओके, चलो डिस्कशन स्टार्ट करते हैं और आते हैं पेज नंबर वन के ऊपर। पेज नंबर वन पे आपको पहला हाईलाइटेड आर्टिकल दिख रहा होगा और एक कह सकते हो यहाँ पर आज का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल। फाइनली क्या हुआ है, सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आ चुका है। किस चीज़ के ऊपर? शाहीन बाग प्रोटेस्ट के ऊपर। शाहीन बाग में जो प्रोटेस्ट चल रहा था अभी तक, बहुत लंबे समय तक प्रोटेस्ट चला, चार महीने तक प्रोटेस्ट चला, तो उसके अगेंस्ट अब यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने अपना डिसीजन दिया। इसके ऊपर कल मैंने एक सेपरेट Video बनाई थी, अगर आप चाहें तो जाकर वो भी देख सकते हैं, डिटेल में मैंने उसके बारे में डिस्कस करा हुआ है। ओके, तो अभी यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला सबसे मेन बात, जो पब्लिक प्लेसेस हैं can not be occupied indefinitely. यानी कि हो क्या रहा था, अभी मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में समझाता हूँ, है ना। इस आर्टिकल में थोड़ा सा टाइम लगने वाला है, पाँच से छः मिनट लगने वाले हैं, तो डिटेल में समझते हैं। ओके, तो सुप्रीम कोर्ट ने अभी यहाँ पे क्या डिसीजन दिया वो अब अभी हम बाद में बात करेंगे। उससे पहले बात कर लेते हैं शाहीन बाग प्रोटेस्ट की। अब ये जो शाहीन बाग प्रोटेस्ट है, ठीक है, शाहीन बाग प्रोटेस्ट जो करवा, जो ये हो रहा था, ये विमेंस के द्वारा, ठीक है, विमेंस के द्वारा यहाँ पे ये प्रोटेस्ट हो रहा था। और जो ये विमेंस हैं ये साठ, पचास, सत्तर साल ऐसी यहाँ पर एज थी विमेंस की, ठीक है, पचास, साठ, सत्तर साल की एज की विमेंस के द्वारा ये प्रोटेस्ट हो रहा था। ओके, अब ये प्रोटेस्ट किस चीज़ को लेकर हो रहा था, सबसे बड़ी बात, प्रोटेस्ट हो रहा था C A A, citizenship amendment act को लेकर। सभी को पता होगा सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट क्या है। ओके, तो इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट देखने को मिला। और ये प्रोटेस्ट स्टार्ट कब हुआ था? दिसंबर 2019। दिसंबर 2019 में ये प्रोटेस्ट स्टार्ट हुआ और उसके बाद कब तक चला? सिर्फ मार्च तक चला ये, मार्च 2020, ठीक है, 2020 तक चला। ये रुका क्यों? रुका इस वजह से क्योंकि वायरस, कोविड नाइन्टीन वायरस फैला और फिर लॉकडाउन लगा। लॉकडाउन लगा तो पुलिस वालों ने जैसे तैसे इन प्रोटेस्टर्स को सभी को हटाया। ओके, अब यहाँ पर बात यह आती है कि ये केस जो है सुप्रीम कोर्ट तक कैसे पहुंचा। देखो, अब ये जो शाहीन बाग है, ये जो शाहीन बाग जगह है ये एक ब्रिज के पास है, ठीक है। यहाँ पे एक समझ लो एक पुल है, ये हमारा पुल है, ठीक है, एक ब्रिज है, ये हो गया हमारा शाहीन बाग और ये हमारा कालिंदी कुंज वाला ब्रिज है। यहाँ पे हो गया हमारा न्यू दिल्ली और इस ब्रिज के इधर हो गया हमारा नोएडा और ग्रेटर नोएडा। अब ये, ये जो ब्रिज है ये न्यू दिल्ली और नोएडा ग्रे-, नोएडा और ग्रेटर नोएडा को कनेक्ट करती है, ठीक है, ये वाला जो ब्रिज है। तो अब जब ये प्रोटेस्ट चल रहा था तो इन्होंने यहाँ पे एक रोड है जो कि इस तरीके से आती है, इस ब्रिज से कनेक्ट करती है, इस रोड को ब्लॉक कर रखा था इन प्रोटेस्टर्स ने, इस रोड को पूरी तरह से ब्लॉक कर रखा था। अब ब्लॉक कर रखा था तो फिर ये ब्रिज पूरी तरह से बंद था, ठीक है, ब्रिज जो है बंद था। अब यहाँ पे लोग, काफ़ी लोग जो है अप डाउन करते हैं डेली, बहुत से लोग अपने ऑफिस वगैरह जाते हैं, जैसे कि ग्रेटर नोएडा से नोएडा, नोएडा से दिल्ली, फिर दिल्ली से नोएडा, ऐसे अप डाउन करते हैं क्योंकि बहुत से लोग काम करते हैं अपने ऑफिस में। तो इन्हें काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही थी क्योंकि जो इसके अलावा जो दूसरा ब्रिज था वो बहुत दूर था, जो कनेक्ट करता है न्यू दिल्ली और नोएडा को। ओके, तो फिर ये दूसरा ब्रिज बहुत दूर था, तो लोगों के पास यहाँ पर अगर वो यहाँ से आते हैं तो उनका टाइम कम लगता था, लेकिन अगर वो यहाँ से जाते हैं इस वाले ब्रिज से तो जो टाइम था वो दो घंटे से ज़्यादा लग जाता था। ओके, तो इसी को देखते हुए यहाँ पर इनके द्वारा जो कम्यूटर्स हैं, जो डेली आने जाने वाले लोग हैं, इनके द्वारा ये उठाया गया केस दिल्ली हाई कोर्ट पहुँचा, दिल्ली हाई कोर्ट के बाद सुप्रीम कोर्ट पहुँचा। फाइनली सुप्रीम कोर्ट ने अपना वर्डिक्ट दिया, फाइनली सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया। तो सबसे पहली बात सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोली, देखो ये जो फैसला है दो चीज़ों के बीच में हुआ है, राइट टू प्रोटेस्ट। अब यहाँ से आपके लिए क्वेश्चन बनता है, ठीक है, क्वेश्चन बनता है कि राइट टू प्रोटेस्ट जो है वो कौन से आर्टिकल में हमारे मेंशन्ड है, कौन से अनुच्छेद में हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कौन से आर्टिकल में राइट टू प्रोटेस्ट के बारे में बात करी गई है। Right to protest versus right to mobility, यानी कि राइट टू प्रोटेस्ट हमारे पास पूरा पूरा हक है कि हम प्रोटेस्ट कर सकते हैं, हमारे संविधान में लिखा हुआ है, हमें संविधान ने पूरा पूरा राइट दे रखा है। लेकिन साथ ही साथ हमारे पास राइट है कि भाई हम अपने आ जा सकते हैं अपने काम के लिए, यानी कि मोबिलिटी मतलब जो हम कम्यूटर्स हैं अपने, अपने काम के लिए, अपने ऑफिस वर्क के लिए जाएँ और वापस आएँ, हमारे पास ये भी तो राइट है ना, ये भी तो हक है ना। तो दोनों चीज़ों को देखना पड़ेगा। तो इसको देखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने बोला, सबसे पहली चीज़ नोट डाउन करते रहना, सबसे पहली चीज़ बोली जो पब्लिक प्लेसेस हैं वो यहाँ पर चाहे वो कोई सा भी पब्लिक प्लेस हो, चाहे वो शाहीन बाग हो या फिर कोई और सी भी जगह हो, वहाँ पर प्रोटेस्ट नहीं होंगे, no protest on the public places. दूसरी चीज़ यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बोली, जो एडमिनिस्ट्रेशन है, प्रशासन है, उनको इन सारी चीज़ों के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा। अगर कहीं कोई प्रोटेस्ट चल रहा है तो कोर्ट का इंतज़ार ना करे कि जो केस है ये कोर्ट तक पहुँचेगा, अपना स्टेप उठाए और उन प्रोटेस्टर को वहाँ से हटाया जाए। ओके, उसके बाद थर्ड चीज़ यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोली, थर्ड चीज़ बोली जो प्रोटेस्ट है भाई करो, प्रोटेस्ट करने का आपके पास पूरा हक है, करो प्रोटेस्ट, लेकिन यार ऐसी जगह पर करो जो कि डेजिग्नेटेड प्लेस हो, यानी कि प्रोटेस्ट करने लायक जगह हो, वहाँ पर जाकर करो। जैसे कि न्यू दिल्ली का रामलीला मैदान हो गया तो वहाँ पर जाकर प्रोटेस्ट करो। ओके, उसके बाद फोर्थ चीज़ यहाँ पे क्या बोली गई सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि देखो इंडिया एक बहुत बड़ा डेमोक्रेसी है, सभी को पता है इंडिया बहुत बड़ा डेमोक्रेसी है, तो जो प्रोटेस्ट है यहाँ पर वो कैसे होना चाहिए डेजिग्नेटेड एरिया में। फिर से वही बात, डेजिग्नेटेड एरिया यानी कि ऐसी जगह पर हो जहाँ पे प्रोटेस्ट करने लायक हो। अब तुम पब्लिक प्लेसेस हैं यानी कि जहाँ पर लोग आ जा रहे हैं और इतना ज़्यादा जो अगर आप देखो कि काम वगैरह वहाँ पे होता है, पब्लिक प्लेसेस हैं, वहाँ पे अगर प्रोटेस्ट कर रहे हो तो ये सही नहीं है। ओके, फिर उसके बाद यहाँ पे फिफ्थ चीज़ क्या बोली गई सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, बोला कोई भी पर्सन, नो पर्सन या फिर group of person public places पे प्रोटेस्ट नहीं करेगा, पब्लिक प्लेसेस को ब्लॉक नहीं करेगा। ओके, ये भी चीज़ बोली गई। उसके बाद छठी चीज़ यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला, सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि हमारे पास हक है भाई प्रोटेस्ट करने का, सभी लोगों के पास हक है, लेकिन संविधान के ऊपर जाकर देखो क्या लिखा है, प्रोटेस्ट करने का हक है बट पीसफुल प्रोटेस्ट, एक वर्ड ऐड है पीसफुल, इसके ऊपर ध्यान देना। पीसफुल प्रोटेस्ट हम लोग कर सकते हैं, नहीं शांति से करो प्रोटेस्ट। पब्लिक प्लेसेस तुमने बिल्कुल बंद कर रखी है, लोगों को परेशानी हो रही है, प्रोटेस्ट करना है तो इस तरीके से करो कि दूसरे लोगों को परेशानी ना हो। ओके, उसके बाद लास्ट में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि राइट टू प्रोटेस्ट एक फंडामेंटल राइट था, लेकिन यहाँ पर अब कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस भी आएंगे। रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस यानी कि जैसे कि हमारी पब्लिक प्लेसेस पे नहीं होगा और पब्लिक प्लेसेस जो हैं उनको प्रोटेक्ट करा जाएगा अगेंस्ट दी प्रोटेस्ट। ओके, तो इन सब चीज़ों के लिए यहाँ पर जो है ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया और डिटेल में मैंने आपको समझा दिया। एक एक यहाँ पे जो वर्डिंग्स है सुप्रीम कोर्ट ने जो जो बोला है मैंने आपको डिटेल में सारी चीज़ें बता दी हैं। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और एक वीडियो मैंने इसके ऊपर सेपरेट बनाई भी थी कल, तो उसको भी देख लेना। ओके, अब यहाँ पर एक तो क्वेश्चन आपका लिए यही हो गया कि जो राइट टू प्रोटेस्ट है वो कौन से आर्टिकल है, हमारे कौन से संविधान में आता है। दूसरी चीज़ मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, अगर आपकी आ, देखो जो हमने थंबनेल बना रखा है आज का, उसमें जो कार्टून पिक्चर है वो किसका है, ठीक है, देखो जरा आपकी मेमोरी कितनी अच्छी है। जो कार्टून पिक्चर बना रखा है हमने, कार्टून पिक्चर लगा रखा है थंबनेल में, वो किसका कार्टून पिक्चर है। ओके, आते हैं पेज नंबर टू के ऊपर। पेज नंबर टू पे हमारे कोई आर्टिकल नहीं है। पेज नंबर थ्री पे आते हैं। पेज नंबर थ्री में यहाँ पर एक आर्टिकल दिखेगा, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट बिल्कुल भी नहीं है, बट एक बार जानकारी आप ले लो। जो दिल्ली सिनेमा हॉल्स हैं ये ओपन होने वाले हैं पंद्रह अक्टूबर से। पंद्रह अक्टूबर से सिनेमा हॉल्स ओपन होंगे, लेकिन कल हमने पढ़ा था क्या, जो पचास परसेंट सीटिंग्स होंगे, यानी कि सौ लोगों की उसमें सीट है, सिनेमा हॉल में सौ लोगों की सीट है तो पचास लोग ही बैठेंगे। क्यों? सोशल डिस्टेंसिंग करने के लिए। ओके, आगे बढ़ते हैं।
उसके बाद आते हैं आगे पेज नंबर सिक्स के ऊपर। पेज नंबर सिक्स पर हमारे आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट नहीं। पेज नंबर सिक्स पे बस खाली एक ही चीज़ यही मेंशन है सीआईडी ठीक है सीआईडी आपने बहुत कम पढ़ा होगा। सीआईबी नहीं है ये, ध्यान से सुनना। सीआईबी अलग है सीआईडी अलग है, ठीक है। सेंट्रल इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो अलग है और ये क्राइम इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट अलग है। जो भी क्राइम होता है उसके लिए जो भी इन्वेस्ट इन्वेस्टिगेशन होता है उसके ऊपर, तो उसके लिए एक डिपार्टमेंट बनाया गया है जो कि इस चीज़ के ऊपर इन्वेस्टिगेट करता है, जो भी कोई क्राइम होता है तो ठीक है, सिंपल है। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आते हैं पेज नंबर सेवन के ऊपर। पेज नंबर सेवन पे भी हमारे आर्टिकल नहीं है। पेज नंबर एट पे एडिटोरियल आएगा। एडिटोरियल हम लोग लास्ट में डिस्कस करेंगे, जैसे हम लोग लास्ट में डिस्कस कर रहे हैं आजकल। ओके, तो बढ़िया एडिटोरियल है और जो ये वाला एडिटोरियल है ना, ये वाला, इसको मिस मत करना। बहुत ही बढ़िया एडिटोरियल है और बहुत ही मस्त समझ में आने वाला है आज आप, आप लोगों को। ओके, आगे बढ़ते हैं, आते हैं पेज नंबर टेन के ऊपर। पेज नंबर टेन पे यही छोटी छोटी जो टर्म्स हैं ये हैं, ठीक है। छोटी छोटी टर्म्स के ऊपर भी ध्यान दिया करो, जैसे कि एनआईए हो गया, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, ईडी हो गया, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट, अभी हमने सीआईडी पढ़ा है ना, क्राइम इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट, ऐसा हमारा एक सीआईबी होता है, सेंट्रल इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो। तो ऐसी छोटी छोटी टर्म्स को याद रखा करो, ये इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। ओके, और इनके बारे में थोड़ा बहुत डिटेल में जाया करो। ओके, तो अभी यहाँ पर जो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, ये एनआईए, क्या काम करती है ये? ये जो भी टेररिस्ट होता है, ठीक है, टेररिज्म जो होता है उसके अगेंस्ट काम करती है बॉडी, ठीक है। एनआईए क्या करती है, जो भी टेररिज्म होता है या फिर इंडिया में आतंकवाद होता है उसको ख़त्म करने के लिए बॉडी बनाई गई है और उसके अगेंस्ट ये काम करती है। ओके, लाई कब गई थी? लाई आपको पता होगा 2008 में गई थी ये बॉडी, जो 2008 में बनाई गई थी। क्यों? जब आपको पता होगा मुंबई में टेररिस्ट अटैक हुआ था, उसके बाद इस बॉडी को लेकर आया गया कि भाई जो टेररिस्ट है इन, इनके लिए भी हमें एक सॉल्यूशन निकालना पड़ेगा। ओके, दैट इज़ वाई हम लोगों ने एनआईए लेकर आए। दूसरी जो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट, आपको पता होगा कि मैंने कल भी बताया था, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट जो है हैंडल आउट करती है किसको? इकोनॉमिक, इकोनॉमिक क्राइम्स को। इकोनॉमिक क्राइम्स यानी कि पैसे से रिलेटेड जो भी क्राइम वगैरह होता है, जैसे कि घूसखोरी वगैरह हो गई है ना, ब्राइबरी के केसेस हो गए, तो ये सारे केसेस को हैंडल करती है एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट, ठीक है। याद रखना, ई से एनफोर्समेंट, डी से डायरेक्टरेट और ई से ही इकोनॉमिक क्राइम्स, ठीक है। एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट किस चीज़ को देखती है? इकोनॉमिक क्राइम्स को। और नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी किसको देखती है? टेररिस्ट को, ठीक है, टेररिज्म को। आगे बढ़ते हैं, पेज नंबर इलेवन के ऊपर आते हैं। पेज नंबर इलेवन पे एक छोटा सा आर्टिकल दिखेगा आप लोगों को नीचे। यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, इंडिया जो है एक अमंग टॉप फाइव बन सकता है डिफेंस इंडस्ट्री में। डिफेंस इंडस्ट्री जो है उसमें पूरा जो वर्ल्ड की डिफेंस इंडस्ट्री है उसमें जो इंडिया है, भारत है, वो टॉप फाइव में आ सकता है। क्यों? क्योंकि भारत अपने डिफेंस सिस्टम के ऊपर बहुत ज़्यादा काम कर रहा है। और ये भी देखोगे कि जो India one of the few countries है पूरे वर्ल्ड में जो कि प्रोड्यूस कर रही है फोर्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट।
फोर्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट को प्रोड्यूस कर रही है, nuclear submarines, battle tanks, intercontinental ballistic missiles. अब यहाँ पे बैलिस्टिक नाम आ रहा होगा, या बैलिस्टिक मिसाइल्स कौन सी होती हैं, मैंने आपको पहले भी बताया, आपको याद होगा, अगर आप डेली देख रहे हो तो पता होगा आपको लोगों को, ठीक है। बैलिस्टिक मिसाइल्स ही होती हैं, जैसे कि ये मिसाइल हो गई, ठीक है। अब ये लॉन्च इस तरीके से करवाई जाती है कि इसका जो पाथ वे होता है, इसका जो पाथ होता है, ठीक है, थोड़ा और क्लियर कर लें यार, इसका जो पाथ होता है वो इस तरीके से होता है। मिसाइल का पाथ इस तरीके से होता है जो कि बैलिस्टिक मिसाइल होती है। एक तो हमारी एक और मिसाइल होती है, वो कौन सी होती है, cruise missile, C R U I S E, cruise missile होती है। इसका पता है पाथ कैसे होता है, इसका ऐसे जाती है, ऐसे, इसका पाथ ऐसे होता है। ओके, ये याद रखना। तो यहाँ पर इस सारी चीज़ों के ऊपर इंडिया काम कर रहा है और इसकी वजह से क्या हो रहा है, हमारा जो डिफेंस इंडस्ट्री है वो ग्रो अप हो रही है। तो इसी वजह से यहाँ पे कहा जा रहा है जो इंडिया है वो टॉप फाइव कंट्रीज़ में आ सकता है अपने डिफेंस सिस्टम की वजह से। ओके, उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आप लोगों को यहाँ पर ये दिखेगा। इस आर्टिकल में क्या बात हो रही है, जो 78 एडिशनल स्पेशल ट्रेन हैं वो भी रन करी जाएंगी। अभी आपको पता है कोविड नाइन्टीन की वजह से ट्रेनों को रद्द कर दिया गया था, ट्रेन नहीं चल रही थी, फिर धीरे धीरे स्टार्ट हुई, काफ़ी हद तक ट्रेन अभी तक अभी के टाइम पे चल रही हैं। तो इसमें 78 78 ट्रेन और ऐड कर दी गई हैं, अठहत्तर ट्रेन और ज़्यादा यहाँ पर चलाई जाएंगी। क्यों? क्योंकि फेस्टिवल का सीजन आ रहे हैं। ओके, उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आप लोग को ये दिखेगा, ये हमारे यूनियन हेल्थ मिनिस्टर हर्षवर्धन साहब के द्वारा बोला गया कि भाई जो आप रिकवरी रेट है, पहली बात तो ये देखो जो रिकवरी रेट है वो बढ़, बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, यानी कि जो लोग रिकवर हो रहे हैं कोविड नाइन्टीन से वो ज़्यादा हो रहे हैं अब आज के टाइम पे। लेकिन एक चीज़ और बोली जा रही है कि भाई सोशल वैक्सीन का इस्तेमाल करो। अब ये कौन सी वैक्सीन आ गई, ये कोई वैसी वैक्सीन नहीं है। तो सोशल वैक्सीन यानी कि जो मास्क हो गए हमारे, हाइजीन, सैनिटाइजर्स, ये सारी चीज़ें हो गई, ये हम सोशल वैक्सीन में काउंट करते हैं। ओके, तो इन चीज़ों का इस्तेमाल करो अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए। ओके, अभी के लिए, क्योंकि अभी इनके द्वारा काफ़ी सारे आर्टिकल्स आ रहे हैं डेली बेसिस पे, क्या कि जो वैक्सीन है वो इस साल तो नहीं आने की, वैक्सीन अब जो आने आएगी वो 2021 में ही आएगी, 2021 के फर्स्ट क्वार्टर तक जो है मोस्ट प्रोबेबल आ जाएगी। तो अभी के लिए आपको क्या करना है, अपने आप को प्रोटेक्ट करना है, protecting by the, by wearing the mask, by using the sanitizers. तो इस तरीके से आप लोग अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हो। आगे नेक्स्ट यहाँ पे आर्टिकल, अभी इंडिया और जापान के बीच में बात करी जा रही है। इंडिया जापान ने फाइनलाइज किया text of pact for artificial intelligence और five G network, five G network कह लो या फिर जो ये फाइव जी टेक्नोलॉजी है उसके ऊपर। ओके, तो यहाँ पे इंडिया और जापान ने बात करी वेडनेसडे को, ठीक है। वेडनेसडे के ऊपर किस चीज़ के ऊपर दोनों के ऊपर बात हुई, दोनों ने बात करी किस चीज़ को लेकर कि ये दोनों साइबर सिक्योरिटी के ऊपर काम करेंगे। साइबर सिक्योरिटी यानी अभी आपको पता होगा साइबर क्राइम बहुत ज़्यादा देखा जाता है। साइबर क्राइम यानी कि कंप्यूटर से रिलेटेड क्राइम, जैसे कि आपके बैंक से पैसा गायब हो जाना, तो लोग कंप्यूटर पर बैठे होते हैं, वो वहीं से जो है सारा काम कर ले रहे हैं, तो उस क्राइम को रोकने के लिए एक साइबर सिक्योरिटी की ज़रूरत होती है। तो इंडिया जापान मिलकर काम करेंगे साइबर सिक्योरिटी एग्रीमेंट के ऊपर। साथ ही साथ एग्रीमेंट नहीं, एग्रीमेंट हुआ है कि जो साइबर सिक्योरिटी है इन दोनों इंडिया और जापान मिलकर उस चीज़ के ऊपर काम करेंगे। उसके बाद दूसरा फाइव जी नेटवर्क के लिए इंडिया और जापान दोनों एग्रीमेंट कर रहे हैं कि इंडिया और जापान क्या करेंगे, फाइव जी नेटवर्क के लिए काम करेंगे। उसके बाद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए यहाँ पर ये सारी दोनों मिलकर कंट्रीज़ काम करेंगे। दोनों कंट्रीज़ मिलकर तीन चीज़ों के ऊपर काम करने वाली हैं, साइबर सिक्योरिटी, सेकंड चीज़ इज़ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि नई नई टेक्नोलॉजीज, नई नई मशीनरीज, उसके बाद थर्ड चीज़ जो है फाइव जी टेक्नोलॉजी। ओके, इसके लिए यहाँ पर इंडिया और जापान काम करेगा, ये याद रखना। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अब चलते हैं अपने एडिटोरियल के ऊपर। हमने जो प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव न्यूज़ है उनको डिटेल में डिस्कस कर लिया है। अब देखेंगे हम अपने एडिटोरियल्स को। सबसे पहले आपको ये एडिटोरियल, ये वाला एडिटोरियल दिखेगा, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है यार। क्यों? क्योंकि ये जो अभी हाथरस में जो हमने केस देखा है, ये वही केस है, पूरा का पूरा समझाया गया है क्या क्या हुआ और क्या क्या चीज़ें हैं, विक्टिम की आइडेंटिफाई, कुछ इररिलेवेंट एक्सप्लेनेशंस था, तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आप लोग को ये दिखेगा। ये आर्टिकल अच्छा आर्टिकल है, किस चीज़ के बारे में, फोर फॉर वन। यहाँ पे हुआ क्या है, second meeting of Australia, India, Japan, United States quadrilateral strategic dialogue of foreign minister in Tokyo on Tuesday. Tuesday को दूसरी मीटिंग हुई है। ओके, ट्यूसडे को जो है, जो अभी हमारा मंगलवार निकला है, वहाँ पर दूसरी मीटिंग हुई है किसकी, क्वाड की। क्वाड्रिलेटरल डायलॉग की यहाँ पे जो है मीटिंग हुई है। क्वाड में कितनी कंट्रीज हैं, क्वाड कितनी कंट्रीज का ग्रुप है, चार कंट्री का ग्रुप है। उसमें कौन-कौन है, इंडिया है, जापान है, ऑस्ट्रेलिया है और यूएस है। ओके, तो ये चारों कंट्री का ग्रुप है जिसे हम लोग क्वाड कहते हैं। तो किस चीज़ के ऊपर बात करी गई है, एक तो कोविड नाइन्टीन के इम्पैक्ट को रोकने के और कोविड नाइन्टीन का जो इम्पैक्ट पड़ेगा उससे कैसे टैकल आउट करा जाए, ठीक है। उसके बाद जो है ये सारी चीज़ें, जैसे कि किस तरीके से पेंडेमिक को हम लोग कॉम्बैट कर सकते हैं, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया। दूसरी चीज़ क्या बात करी जा रही है कि जो ये महामारी है कोविड नाइन्टीन है, उससे हम लोग कैसे लड़ सकते हैं, इसके ऊपर बात करी गई। उसके बाद इंफ्रास्ट्रक्चर को कैसे बिल्ड करा जाए उसके ऊपर बात करी गई। एक कनेक्टिविटी बनाई रखी जाए, एक सप्लाई चेन बनाए रखा जाए इस रीजन में, उसके ऊपर भी बात करी गई। यानी कि जो कंट्रीज़ हैं, ये चार कंट्रीज़, कौन कौन सी चार countries, India, Japan, Australia, USA, ये चार कंट्रीज़ है, चारों कंट्रीज़ एक दूसरे के साथ मिलकर काम कर रही हैं, एक दूसरे के साथ मिलकर काम करने वाली हैं। और इन चारों कंट्रीज़ के द्वारा एक ग्रुप बनाया जाता है, एक ग्रुपिंग को क्या कहते हैं, क्वाड, क्वाड्रिलेटरल डायलॉग। ओके, और यहाँ पे आजकल के टाइम पे क्यों है इतना ज़्यादा फेमस, क्योंकि चाइना का एग्रेशन हम लोग काफ़ी ज़्यादा देखते हैं। तो अगर ये चारों कंट्री एक रहें तो ये चाइना की हमें कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, ये भी याद रखना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आर्टिकल आप लोग को ये दिखेगा, होल इन द मिडल। अब ये आर्टिकल किस चीज़ के बारे में भी आपको पता है कि नोबेल प्राइजेस दिए जा रहे हैं, हर साल नोबेल प्राइज़ दिए जाते हैं। तो अभी हमने कल किसके बारे में पढ़ा था, Nobel prize for medicine, medicine के लिए नोबेल प्राइज़ दिया गया है तीन लोगों को, ठीक है। वो कौन सी मेडिसिन बनाई है उन्होंने, कौन सी बीमारी के लिए मेडिसिन बनाई है, हेपेटाइटिस के लिए मेडिसिन बनाई थी, तो इसके लिए इन्हें नोबेल प्राइज़ मिला गया। हमने कल इसके बारे में डिटेल में बात करी।
आज बात करने वाले हैं फिजिक्स के एरिया में, फिजिक्स के फील्ड में नोबेल प्राइज दिए गए हैं। नोबेल प्राइज किसके फील्ड में दिए गए हैं? फिजिक्स के फील्ड में दिए गए हैं, यानी कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट आर्टिकल। तो अब ये जो फिजिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से किस चीज़ के ऊपर दिया गया है, ये बात करी जा रही है कि जो यहाँ पर ये तीन पर्सनालिटीज़ हैं, इन्होंने ब्लैक होल को जो है एक तरीके से कह सकते हो ब्लैक होल को डिस्कवर किया है। ओके, अब ये ब्लैक होल क्या होता है मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। कल काफ़ी सारे बच्चों के क्वेश्चंस आए मेरे पास, ब्लैक होल क्या होता है, मुझे नहीं पता था कि आप लोगों को पता नहीं होगा कि ब्लैक होल क्या होता है, हो सकता है होता है। तो ब्लैक होल के बारे में मैं आपको डिटेल में आज बताऊंगा, ठीक है। देखो यार, तीन लोगों को ये नोबेल प्राइज़ दिया गया है और मैं आपको दो लोगों के नाम बताऊंगा और इस इन तीन लोगों के नाम मैंने कल आपको बता दिए थे, एक का आप बताओगे। देखो, एक तो हमारे हैं रॉगर पेनरोज, ठीक है, रॉगर पेनरोज पहले पर्सनालिटी, रॉगर पेनरोज पहले पर्सनालिटी। दूसरे कौन है? एंड्रेस घेस। तीसरा कौन है अब यह बताओ आपको, देखूँ आपने कल कितने अच्छे से लेक्चर सुना है। तीसरा कौन है आपको बताना है। अब ये आर्टिकल किस चीज़ के बारे में है कि जो ब्लैक होल है इसको डिस्कवर करा गया है किसके द्वारा, ये हमारी एंड्रिया घेस और एक पर्सनालिटी जो ये हैं जो आपको बताओगे, ठीक है, इनके द्वारा ब्लैक होल को डिस्कवर किया है। अब इनके द्वारा क्या करा गया है, इनके द्वारा ये बातें करी गई हैं कि जो ब्लैक होल है इसके बारे में जो थ्योरी थी ये 1915 में हमारे एक scientist, most famous scientist Albert Einstein साहब, एल्बर्ट आइंस्टाइन साहब के द्वारा जो है ब्लैक होल के बारे में सारी थ्योरीज लाई गई थी। अब इस थ्योरी के ऊपर कोई विश्वास नहीं करता था, लेकिन इन्होंने जो हमारे ये पर्सनैलिटी हैं, क्या नाम है, रॉगर पेनरोज, इन्होंने प्रूव कर दिया किस चीज़ को, जो एल्बर्ट आइंस्टाइन साहब ने थ्योरी बताई थी ब्लैक होल के लिए। ओके, तो इसी वजह से इन लोगों को नोबेल प्राइज़ दिया जा रहा है। अब ये ब्लैक होल होता क्या है इसके बारे में भी बात कर लेते हैं, चलो टेलीग्राम पे। ओके, ब्लैक होल की पहले मैं आपको पिक्चर दिखाता हूँ। इस तरीके से ब्लैक होल होता है। ये हमारा मिल्की वे में ये बात करी गई है कि जो मिल्की वे है, मिल्की वे के सेंटर में ब्लैक होल डिस्कवर करा गया है इन हमारे पर्सनैलिटीज़ के द्वारा जिनको नोबेल प्राइज़ मिला है। ओके, अब यहाँ पे ब्लैक होल होता क्या है इसके बारे में बात कर लेते हैं। ब्लैक होल यहाँ पर आप देखोगे बहुत सारे साइंटिस्ट वगैरह ने, फिजिस्ट वगैरह ने इसके ऊपर चर्चा करी, लेकिन जो थ्योरीज वगैरह थी इसके ऊपर वो हमारे एल्बर्ट आइंस्टाइन साहब ने थ्योरीज इसके ऊपर लेकर आए ब्लैक होल के बारे में। लेकिन इसको प्रूव किसने किया? प्रूव आज के टाइम पे जिन्हें नोबेल प्राइज़ मिला है इन्होंने ये सारी थ्योरीज को प्रूव कर दिया। ओके, अब आप लोग यहाँ पे देखो ये इस तरीके से होल होता है, यहाँ पे मैं आपको समझाता हूँ। ओके, इस ये जो मिल्की वे है, आप समझ लो यहाँ पे मिल्की वे है, मिल्की वे के बीच में फाइंड करा है हमने ब्लैक होल। ये इस तरीके से होता है ब्लैक होल। अब एक चीज़ याद रखना है, इसके अंदर पहली चीज़ ग्रेविटेशन बहुत हाई होती है। क्या होती है? ग्रेविटेशन बहुत ज़्यादा हाई होती है।
इतनी हाई होती है कि जो लाइट है वो भी यहाँ से पास नहीं हो सकती। ग्रेविटेशन इतनी हाई होती है कि जो लाइट है वो भी इसके ब्लैक होल के अंदर से पास नहीं हो सकती, जिससे हम लोग कहते हैं इवेंट होराइजन, ठीक है। दूसरी चीज़, ये जो इसका आप देख रहे हो ये येलो येलो क्या है, येलो येलो मैटर है, मास ऑफ मैटर है जो कि स्विर्ल हो रहा है इसके किनारे किनारे स्विर्ल हो रहा है, ठीक है। मास ऑफ मैटर है जो इसके किनारे किनारे स्विर्ल हो रहा है, जिसे हम लोग कहते हैं एक्रीशन डिस्क, ओके। और तीसरी जो आपको ये लाइट दिख रही होगी वाइट वाइट, ये रिलेटिविस्टिक जेट्स हैं। Matter and radiation extending out hundreds of thousands of light years, यहाँ पे ये एक्सटेंड करता रहता है, ये हमारा जो ये रिलेटिविस्टिक जेट्स हैं, ओके। तो ये ब्लैक होल ये है। अब यहाँ पर एक बात और याद रखना, ब्लैक होल की ग्रेविटेशन तो ज़्यादा होती होती है, साथ ही साथ डेंसिटी भी बहुत होती है, यानी कि इसके अंदर अगर कोई भी सामान चला जाए, कुछ भी चला जाए इसके अंदर, तो वो वापस नहीं आता। इसके अंदर अगर ब्लैक होल के अंदर कुछ भी चला जाए, ध्यान से सुनना, कुछ भी चला जाए इसके अंदर तो वो वापस बिल्कुल नहीं आता, ठीक है। इसी वजह से यहाँ पर बात करी जा रही है। तो अभी आप लोग एक चीज़ और देखो, ये हो गया हमारा मिल्की वे, ओके। आप लोग को यहाँ पे ये मिल्की वे के लिए मैंने यहाँ पे एक, अ, वीडियो टाइप यूज़ करा है, तो आप लोगों को जिससे डिटेल में अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। ये मिल्की वे के बीचों बीच यहाँ पर हम लोगों को क्या दिखा है, black hole, okay. Black hole found करा गया है। अब ब्लैक होल कैसा होता है आप लोग ये देख लो, ठीक है। ये पिक्चर देखो, बहुत अच्छी पिक्चर है। ये मिल्की वे हो गया, ठीक है, और यहाँ पर ये ब्लैक होल। ये बात करी जा रही है अगर इसके अंदर कुछ भी जो है हमारा सामान जाता है तो वो वापस नहीं आ पाता। इससे क्या पता चलता है कि जो ग्रेविटेशन ग्रेविटेशनल फोर्स है वो बहुत ज़्यादा है, साथ ही साथ जो डेंसिटी है वो भी ज़्यादा है, यानी कि डेंसिटी का मतलब गहराई भी इतनी है कि कितना भी सामान चला जाए, कितना कुछ भी इसके अंदर चला जाए, वो कुछ भी, सब कुछ इसके अंदर समा जाता है, कुछ भी वापस नहीं आता। ओके, तो इसको डिस्कवर करा गया है। ये होगी हमारी ब्लैक होल की कहानी, सिंपल सी है। नेक्स्ट आर्टिकल पे आते हैं। आप लोगों को यहाँ पे ये नेक्स्ट आर्टिकल ये वाला दिखेगा। ये आर्टिकल किस चीज़ के बारे में बात हो रही है, बेसिकली जो फ्लड फोरकास्टिंग टेक्नोलॉजी है उसके बारे में, यानी कि अगर कहीं बाढ़ आती है तो उसके, उससे पहले से ही अंदाज़ा लगाया जाता है कि हाँ भाई बाढ़ आने वाली है। ओके, तो जो ये इंडिया है, इंडिया के पास ये टेक्नोलॉजी ज़्यादा अच्छी नहीं है। ओके, उसके ऊपर बात करी जा रही है कि, कि मतलब क्या रीजंस हैं, क्यों अच्छी नहीं है। तो सबसे पहले आप लोग देखोगे यहाँ पर आज के टाइम पे क्या हो रहा है कि इंडिया में अगर कोई फ्लड वगैरह आता है तो कुछ ही टाइम पहले हम लोगों को पता चलता है, ठीक है। हम लोग अच्छी तरीके से उसको प्रोडिक्ट नहीं कर पाते, फोरकास्ट नहीं कर पाते, अंदाजा नहीं लगा पाते कि हाँ जो वो फ्लड है वो आने वाला है। ओके, दैट इज़ वाई काफ़ी सारी हमें बुरी सिचुएशन देखने को मिल जाती है। उसके बाद यहाँ पे बोली जा रहा है कि जो एक लीड टाइम होता है, लीड टाइम ये होता है कि कब हमने प्रेडिक्शन किया, यानी कि मान लो आज हमने अंदाज़ा लगाया कि पाँच दिन बाद बाढ़ आएगी, तो आज हमने अंदाज़ा लगाया पहले दिन पे कि पाँच दिन बाद बाढ़ आएगी, जो ये चार दिन का गैप है ये हो गया हमारा लीड टाइम। अगर ये लीड टाइम जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि हम जहाँ पे फ्लड आने वाला है वहाँ से लोगों को शिफ्ट कर सकते हैं और भी चीज़ों को शिफ्ट कर सकते हैं, जिससे कि हम लोगों का नुकसान कम हो, है ना। और फिर उसके बाद अगर ये लीड टाइम कम होता है तो हम लोग के पास टाइम कम मिलता है इन सारी चीज़ों को बचाने के लिए, है ना। तो उसी के ऊपर बात हो रही है कि जो इंडिया है कहीं कहीं जगह ऐसी हैं जहाँ पे लीड टाइम सही रहता है, अदरवाइज जो है इंडिया के इंडिया जो है अपनी टेक्नोलॉजी इतनी अच्छी नहीं है उसके पास और लीड टाइम बहुत कम रहता है, तो हम लोग चीज़ों को टैकल आउट नहीं कर पाते हैं। ओके, उसके बाद यहाँ पर आप लोग देखोगे दो हमारे बॉडीज़ हैं, इंपॉर्टेंट बॉडीज़ हैं, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट और सेंट्रल वाटर कमीशन। अब इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के बारे में मैंने नोट्स टेलीग्राम पर डाल रखे हैं डिटेल में, बट मैं आपको बता देता हूँ। ये जो आईएमडी है इसका काम क्या होता है, वेदर को फोरकास्ट करना। ओके, वेदर को फोरकास्ट यानी कि जो भी हमारा आप कह सकते हो जैसे कि कल बारिश होगी या नहीं होगी, है ना, तो इसको फोरकास्ट करना, इसका अंदाज़ा लगाना कि भाई हाँ होगी और इतनी होगी। तो जो आईएमडी है ये क्या करता है, बारिश को फोरकास्ट करता है। सबसे पहली बात यहाँ पे प्रॉब्लम बताई जा रही है इंडिया में ये टेक्नोलॉजी मतलब इतनी लो क्यों है, शॉर्ट कमिंग्स, इसकी कमियाँ क्या हैं इंडिया में कि जिसकी वजह से हम लोग फोरकास्ट देर से कर पाते हैं और कभी कभार हम लोग को इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स भी देखने को मिल जाती हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे हमारे पास मल्टीपल एजेंसीज है, मल्टीपल एजेंसीज यानी कि आईएमडी के साथ साथ हमारे पास सीडब्ल्यूसी यानी कि सेंट्रल वाटर कमीशन भी है। आईएमडी का काम होता है अंदाज़ा लगाना कि कल बारिश होगी नहीं होगी। फिर उसके बाद सीडब्ल्यूसी का काम होता है अंदाज़ा लगाना कि यहाँ पर जो है कौन कौन से रिवर पॉइंट्स पर ये बाढ़ आ सकती है। ओके, तो अब ये दोनों मिलके काम करती हैं तो टाइम तो लगेगा ही, ठीक है। अगर सिंगल बॉडी होती, सिंगल बॉडी अपना सारा काम कर लेती, बता देती, अंदाज़ा लगा लेती कि हाँ ये कल बाढ़ आने वाली है और जो है उसके बाद जो है ये सारी चीज़ें पता लग जाती है कितनी बारिश होगी और कितनी बाढ़ आने वाली है। तो आईएमडी सिर्फ और सिर्फ पता लगाएगा कि कितनी बारिश होगी, ज़्यादा बारिश होगी तो फिर सीडब्ल्यूसी पता लगाएगा कि किस तरीके से कहाँ कहाँ बाढ़ आने वाली है। ओके, तो अगर ये दोनों मिलकर काम करते हैं तो इसमें जो है प्रोसेस जो है ये स्लो हो जाता है। ओके, उसके बाद दूसरी चीज़ आप लोगों को यहाँ पे दूसरी प्रॉब्लम दिखेगी, नॉट यूनिफॉर्म अक्रॉस इंडिया, यानी कि हर जगह बिल्कुल सेम नहीं रहता। कहीं कहीं जो है बहुत मतलब कहीं कहीं जो है आप कह लो कि जल्दी फोरकास्ट हो जाता है, कहीं कहीं बहुत टाइम लग जाता है। लेकिन हम लोग बाहर की बात करें जैसे कि विदेशों की, तो उनके पास बहुत अच्छी अच्छी टेक्नोलॉजीज़ हैं, बहुत एडवांस टेक्नोलॉजीज़ हैं, बट इंडिया के पास ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं है। ओके, जो वर्ल्ड है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से शिफ्ट हो चुका है अपनी टेक्नोलॉजीज़ को लेकर और काफ़ी ज़्यादा अच्छी तरीके से प्रेडिक्ट करता है। हालांकि 10-10 दिन का लीड टाइम मिल जाता है, यानी कि 10 दिन का टाइम मिल जाता है पता लगाने का कि 10 दिन बाद बाढ़ आने वाली है, ठीक है। तो आप 10 दिन में बहुत कुछ कर सकते हो, 10 दिन में सभी चीज़ को आप प्रोटेक्ट कर सकते हो, वहाँ से चीज़ों को बचा सकते हो। तो ऐसी जो टेक्नोलॉजी है वो इंडिया को भी चाहिए। ओके, इंडिया को भी ऐसी टेक्नोलॉजी चाहिए कि वो जो फ्लड है, बाढ़ है, उसको फोरकास्ट कर सके जिससे कि नुकसान कम हो, ठीक है। तो ये था आर्टिकल हमारा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आर्टिकल आप लोग को ये दिखेगा, यही हमारा आज आर्टिकल लास्ट आर्टिकल है। ये आर्टिकल है gig worker and skew terms के बारे में। अभी हमारे लेबर लॉस को पास करा गया, आपको पता है लेबर लॉस को जो है पास करा गया, उसी के ऊपर बात हो रही है कि पहली बात जो गिग वर्कर क्या होता है इसके बारे में याद रख लो। पहली बात गिग जो टर्म है ये क्या होती है, गिग, गिग मतलब होता है भाई कोई इंडिपेंडेंट वर्क। मान लो कि एक तो जॉब होती है, एक तो मतलब परमानेंट जॉब होती है जहाँ पर एक permanent job full day job होती है, एक पार्ट टाइम जॉब होती है, ये तो अलग है, ठीक है। लेकिन एक होती है इंडिपेंडेंट, अलग से जॉब होती है। इसमें क्या होता है कि मान लो एक म्यूजिशियन का काम कि कोई पैसे देगा तो उसको जाना है, गाना बजाकर आ जाना है, ओके। तो आप समझ समझ गए ना, जो कि इंडिपेंडेंट जॉब, अगर आप पैसा दोगे तो वह काम करेगा और फिर उसके बाद घर जाएगा। तो इस तरीके के जो वर्कर्स होते हैं हमारे गिग वर्कर कहलाते हैं, ठीक। तो अब बात यहाँ पर ये हो रही है कि जो हमारे नया नया कोड ये पास करा गया है, लेबर कोड्स को पास करा गया है, लेबर लॉस को पास करा गया है, इसमें काफ़ी सारी यहाँ पर कमियाँ बताई गई। क्या कमियाँ बताई गई? पार्लियामेंट के द्वारा पास करा गया रिसेंटली। और गिग वर्कर्स के लिए यहाँ पर क्या चीज़ें बताई गई, गिग वर्कर्स का कंसेप्ट जो है इसके अंदर ऐड करा गया, गिग वर्कर्स भी आएंगे इसके अंदर। लेकिन साथ ही साथ यहाँ पे एक बात ये हो रही है कि मान लो कोई हमारा, जैसे कि कोई हमारा स्विगी का, कोई मान लो स्विगी का वर्कर है, स्विगी आपको पता है फूड डिलीवरी वाले, स्विगी का कोई वर्कर है, तो अब क्या हो गया कि इस वर्कर के मतलब कोई पैसा नहीं मिला, इस वर्कर को स्विगी कंपनी वाले ने इसको पैसा नहीं दे पाया है, तो क्या स्विगी के पास ये जो वर्कर है, इस वर्कर के पास हक है कि जाकर इसके इससे कह सके अपनी कंपनी से, ठीक है, कंपनी के लिए क्लेम कर सके, वर्कर के पास हक है क्या ऐसा? तो यहाँ पर वर्कर के पास हक नहीं था जो अभी तक लेबर कोड थे, लेकिन अब जो पास हुआ है लेबर कोड, इसमें वर्कर के पास हक है, वर्कर के पास राइट है कि वो क्लेम कर सकता है कि भाई मेरे को पेमेंट नहीं मिला अपनी कंपनी के लिए। लेकिन एक चीज़ ये बोली गई भाई यहाँ पे गारंटी कोई नहीं है कि हाँ कोई गारंटी राइट्स नहीं है, ठीक है, राइट्स तो हैं बट गारंटीड राइट्स नहीं है, ये बात बोली जा रही है। आपको ये याद रखना है कि वर्कर्स जो है, हर वर्कर्स को यहाँ पे एक तरीके से प्रॉब्लम्स हो रही है किस चीज़ को लेकर कि वर्कर्स के पास अगर मान लो किसी कंपनी ने पैसा नहीं दिया तो वर्कर्स क्लेम कर रहे, ठीक है, ऑब्वियस सी बात है उसके पास राइट होगा क्लेम करे, तो पहले नहीं था, लेकिन अब के टाइम पे जब लेबर कोड्स पास हुए तो अब यहाँ पे उसके पास राइट है, उसके पास हक है कि वो यहाँ पर क्या कर सकता है, इनको क्लेम कर सकता है, अपने राइट्स को क्लेम कर सकता है। लेकिन ये गारंटीड राइट्स नहीं है। ये जो codes security social security codes और ये सब ट्वेंटी ट्वेंटी पास करे गए हैं, इसमें जो वर्कर्स बेनिफिट्स ढेर सारे हैं, मैटरनिटी बेनिफिट्स हो गया, disability old age protection, provident fund, employment injury benefits, ये सारे बेनिफिट्स आप लोगों को प्रोवाइड कराए जाएंगे। हाउएवर लेकिन जो एलिजिबिलिटी है इसका मतलब ये नहीं है कि ये सारे के सारे गारंटीड राइट्स हैं, ये सारे के सारे गारंटीड बेनिफिट्स हैं, इसकी कोई गारंटी नहीं है आपको मिलेंगे, ठीक है। तो ये बोला जा रहा है कि यहाँ पे एक प्रॉब्लम है हमारे वर्कर्स के लिए जिसको हमें सुधारनी है, ओके। तो ये सारी चीज़ें तो आप लोग जो है इसको देख सकते हैं। और आज का हमने Newspaper Analysis को कर लिया है यहीं पर ही एंड आई होप आप लोगों को मज़ा आया होगा, और मज़ा आया होगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि आपके पास वीडियो की नोटिफिकेशन डेली आती रहे। आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से कल। आज के लिए bye bye, have a nice day.